अम्दावात खाते त्रणदिवस नी नेशनल कॉन्फरेंच नो थायो पला रंभ अम्दावात काते त्रणदिवस नेशनल कॉन्फरेंच नी सरुवा थायजे मा समगर भारत मा थी 300 रेडियोलेजिस्ट अने 100 टेक्निशन हाजरेश बेश्ट इमिजिंग सोसाइटी ओप इंडिया नी नौमी वार्शी कॉन्फरेंच विसिकॉन बेजार बाविस अम्दावात नी हयात रिजन्द सी खाते सरु थाई स्टर्लिंग होस्पिटल ना सयोक थी आयोजी त्रणदिवसियर राष्टिय कार्यक्रमा बेश्ट इमिजिंग ना शेत्रमा नविन तक्निको विकास अने सव थी ताजेतरन अपडेट्स पर ध्यान केंदिरित करवा मावशे देश भरमाती 300 वदू रेडियोलोजिस्टिस अने इमिजिंग निशनातो जैमा जानिता वक्ताओ निशनातो तेमा बेश्ट इमिजिंग सेत्रे नवा निशाडिया सामेल चे जे आ कॉन्फरंस मा बाग ले रिया चे दर वर्षे भारत मा केंसरना केसोमा रेकोण वदारों जुआ मड़ेत रहे चे स्तन केंसर हवे भारत मा स्त्रियोमा सवथी सामान्ने केंसर चे जे मा मोटटा भागना दरधियोन निदान अध्यतन तबक कामा ठाई चे ते थी वेहलू औने सरकारक निदान अध्यतन इमेजिंग तक्निको एस समयनी जरुयाद छे आप रसंगे स्टर्लिंग होस्पिटल ना एमडी औने सीउ डॉक्टर सिमर्दीप एस गिल डॉक्टर नेहा शाह औरगेनाइसिंग सेक्रेटरी विशकॉन बेयाजार बाविस साइत महानुवा उपस्तित रहादा आ क्वान्फरेंस सिवावयन मा विचारों ना आदान प्रदान माटे सहभागियों ने तेमना साथीदारों साथे जोड़वा माटे एक इंटरेक्रिक प्लेटफॉर्म पुरुपाडी छे स्टर्लिंग होस्पिटल स्टर्ल कैंसर वहली तपास अंगे जागरूती लववा क्वान्फरेंस नो आयोजन करवामा विचातू आप रहा स्टर्म कैंसर स्किनिंग ना महत्वा विशे जन जागरूती मा वधारों थशे कैंसर एक चीज है जो हिपोकेटिस टाइम से भी था बहुत साल से है लेकिन जब हम उसको तब ना वो लोग स्टन को कटवाते थे या जो भी है अभी जो ट्रीटमेंट आया है हम अच्छी तरह से स्टन को प्रिजर्व करके हम रख सकते हैं और फैलना भी बंद कर सकते हैं तो कारण है लाइफस्टाइल पहले और पहले हम बहुत फिजिकल काम करते थे अभी उतना नहीं है पुल्यूशन जो है स्ट्रेस फैक्टर है और आजकल के लड़कियां हम अची है बात बहुत अची है कि हमने उनका एडुकेशन दिया है लेकिन वो काम करना शुरू कर दे है तो पुल्यूशन सब होता है तो कारण यहीं होता है लेकिन जेलना भी हमारा काम है जैसे फिटनेस जिम को जाओ रोज कसरत इजिंग सोसाइटी ऑफ इंडिया बड़ा लेडिस को चाली साल के बाद एक मैमोग्रफी करना चाहिए तो उसके बाद जब आपका मैना होता है तब एक बार मन्तली तो आपका सेल्फ परिशोद करना चाहिए और रेगिलर चेकप चालीस साल के बाद डायबेटीज, ओबीसिटी यह सब होता है तो हाइपटेंशन सब चीज में कैंसर आने का रिस्क होता है तो रिस्क फैक्टर हमें करना चाहिए और हमारा लाइफस्ट अच्छी तरफ से करना चाहिए कैंसर आना इस अपनी तक्दीर है बट उसको जेलना और उसका ट्रीटमेंट इलाज करवाना हमारा शरीर अगर ताकदवर है तो हमको प्रॉब्लम नहीं क्योर रेट है बहुत से लोग है जिनका कैंसर मनिशा कोईरला है और जितना भी हमें ह तो कितने भी लोग आये हैं सब उनको रिस ट्राव करके अचा हो गया है तो वी शुड रिलाईज अच्छी अच्छीक्या थारि들 दो aself-examination on a monthly basis mammography after 40 once in 2 years at least and go for regular checkups so that you can assess your risk reduce your risk then only you will be able to fight it like so many youngsters as I have told so many youngsters I say dr. Nehaan shu sterling cancer hospital radiology consultant radiology तरीके काम करूशियो ब्रेस्ट इमेर्जिंग सोसाइटी ओफ इंडिया एक एव फांडेशन छे जे खास breast cancer ना फिल्ड मां काम करे छे एनने इस सोसाइटी नू नाम छे BC Breast Imaging Society of India अने 10 वर्ष थीच आ दर वर्ष एक annual conference नू आयोजन करे छे आ वखते आपड़ने आ आयोजन नो तक मली छे अनने BC Con A&E annual conference छे BC Con A&E annual conference नू नाम छे आचे आपड़ने बद्दा जें या 9th annual conference एले 9th edition of BC Con माटे भेगा थाया छे स्टर्लिंग नो आ फिल्ड मां बहुच मोट्टो फालो छे आपने बद्दा जानिये चे स्टर्लिंग गुजरात नी नहीं आने पर इंडिया नी वन आफ दा लीडिंग multi-specialty आने cancer specialty hospital छे जे मां घणाज बदा निशनान तो दर एक आने स्पेसिफिक्ली cancer center मां अपनी पासे बद्दीच प्रकार नी व्यवस्ता हो चे के जह सर्जिकल रेडियेशन की मोठरापी बद्दीच प्रकार नी एकट जेक्या उपर cancer नी सारवार थे शके भी नाम डॉक्टर सिमर्दीप सेंगिल है मैं Sterling Hospital Group का Managing Director और CEO सब्सक्राइब कर सकते हैं कि अगर कैंसर को सही स्टेज पर पकड़ा जाए तो उसका इलाज हो सकता है and regular follow-up के से लोग बहुत और एक अच्छी quality of life वाला जीवन बैतीत कर सकते हैं so यह जो बात है कि अगर cancer आ गया तो death certain है यह मेरे ख्याल से गलत है Dr. सुमेश जादा qualified है statement का जवाब देने के लिए sir जो बोला था कि यह जल्दी कम अमर में आता है तो वो रिस्क एससेंवी यह अनलाग फॉरिंग कांट्री स्क्रीनिंग मामोग्राम but the higher risk people should go for a mammography as advised by our society and the surgical society so all of us have a common goal हम सब एक साथ इसको मिलके फाइट करेंगे और government को बोलेंगे की कुछ-कुछ hospital district level they should have a good quality mammography unit and as societies surgical society will support get good techniques to the lower level then only India every woman every family and lady is important साब में औरत बहुत सबर्दस्त काम करेंगे है जब चालीस उमर में औरत को cancer होता है अगर हम उसका अच्छी तरह से डाइप्रोस नहीं करते तो treatment अच्छी नहीं होते है तो इसलिए यह बहुत important है कि regular check-up, risk-based check-up should be done बाकी लोग ठीक है बाद इनका रिस्क जादा होता है वो तुरन mammography 40 उमर के बाद ज़रूर एक बार आना चाहेंगे और दो साल में, once in two years at least they should come for a mammography regularly platforms created किये जाहें, जहांकि doctors ना only Ahmedabad या Gujarat से सारी देश से या भार से भी आई और सब लोग अपनी best practices share कर पाई हैं, so that हमारे पास ऐसा कुछ भी ना हो कि हम किसी knowledge base से बंशेख रहें so हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगी in fact November के धरभी में हम एक cardiology conference कर रहे हैं similarly December में हम एक neurology conference कर रहे हैं और यह सारी national level conferences so this is Stirling Group की commitment है जो भी हम कर पाएंगे in terms of creating similar breast cancer नूँ common age छे पास्चात्य देशों में अपरादेश में तो जूदा छे अपरादेशने epidemiological data छे प्रमाने लगभभ 88 का breast cancer अपरोण 50 यह स्थी उची उपरादेश में खाये छे आपर हैं बास्चात्य देशने में पास्चात्य देशों में प्वोटा भागे 59 वधू उपरादेश वस्थी वधू उफरादेशन की थे एक पहलोगो प्रश्न की ताया ओमें थाये छे ब्रेस्ट कैंसर थाई शक्रेश तरीश वरस्थी समझो के आपे त्यां रिस्क वधारे हवा मंदेश अने आराउं 50 अप्रेट इक्वली डिवाइट थाई जाएचे काया कार्णों की थाई छे अमोग जेरेटिक कार्णों छे लखव तस टका स्त्रीविमान भाएं बाके नेव टका देछे ए लाइफस्टाइन फाक्टरस छे अने एज एक बो मोटो फाक्टर छे एक खास मेसेज हुए आपको आप मांगो शू कि एक इंडिविज्वन नो एक व्यक्ति नो ब्रेस्ट कैंसर नो रिस्ट वान रिस्ट लोग जे अपने काल्कुलेट करें शकिए एक गाल्यों कि एक जानगारी बहुत ज़रूरी है एक इस सिंटम्स क्या है विपोज हमने रेखा है कि इंडिया में सबसे बड़ा प्रावलम क्या है कि लोगों को या लेडिज को यह पता ही नहीं होता है कि कैंसल की क्या सिंटमस है उन्हों को कांट अगर आ जाए तो ये गदर्ध कर दिरी कांट कभी दर्द नहीं है, तो पहुष बार ऐसा होता है, तो हुष लुग डॉक्तर के पास docks क्यों जातें पूंकि उसमें दर्द ही नहीं है तो यह ज़रोरी है आम लोगों को या आउरतों को कि जो भी गांट अगर आपको फीत हुई है तो आप जरूर डॉक्तर के पास चलिए आप जरूर देखें विकार सादी गांटी कैनल नहीं होती है तो डर के मारे सामने नहीं जाना वो भी एक गलत बात है दॉक्टर के पास जाके चेक-up कराओ, whether it is साधी गांट है या चैंसल की गांट है, तो गांट एक symptom है, दूसरा symptom है चेंज of the breast size, कभी redness आजाता है, कभी nipple discharge होता है, कोई भी ऐसी जो symptom होती है, जो फर्स ताम पता चले, तो जरूरी है कि एक बार जाके डॉक्टर के पास चेक-up कराओ, जरूरी नहीं कि वो सब cancer ही होगे, अगर cancer है, तो early detection हो जाएगा उसका, उसका complete cure हो जाएगा, यह जानना बहुत जरूरी है सकते, हमारे यह क्या होता है कि सारे लोग जब गांटीन सेंटीमेटर से बढ़ी होती है, तब जाते हैं दॉक्तर के पास, और तब तक वो बाकी के बोड़ी में भी फैल जाता है, तो stage 2 और अबाव हो जाता है, तो उसका treatment, उसका complete cure, उसका overall survival कम होता है, बड़ अगर तुम कांट बहुत छोड़ी है, तभी treatment ले लो, तो complete cure हो सकता है.